इस नए इलेक्ट्रिक स्कूटर में आपको 150 किलोमीटर की रेंज मिलेगी सिंगल चार्ज पर, वो भी कम कीमत में। और इस स्कूटर में आपको बहुत सारे फीचर्स मिलते हैं। ये है प्योर ईवी का Etrance Neo plus electric scooter. आज मैं आपको इसके बारे में पूरा डिटेल से बताने वाला हूँ कि इसमें कौन-कौन से फीचर्स, इसकी प्राइस, इसकी रेंज और स्पीड कितनी है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये सभी बाइकें उपलब्ध हैं उजाला ई Bike. यहाँ पर आप प्योर ईवी के किसी भी प्रोडक्ट को खरीद सकते हैं, इनसे संपर्क कर सकते हैं। ये लखनऊ उत्तर प्रदेश गोसाईगंज में शोरूम है, आप यहाँ पर संपर्क कर सकते हैं। शुरुआत करते हैं इसके मॉडल और डिजाइन से। ये रेड कलर का स्कूटर है और रेड कलर आप जानते हैं पसंद करता हूँ मैं, क्योंकि रोड पर चलता है तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो इसमें आपको जैसे एलईडी बल्ब वाली हेडलाइट मिलती है। यहाँ पर आप देखेंगे एलईडी बल्ब इसमें लगा हुआ है और ये रेड कलर का इसका वाइजर है। यहाँ पर आप देखेंगे प्योर ईवी का इसमें लोगो है, नियो प्लस ई ट्रांस ये स्कूटर का नाम है। यहाँ पर आपको डीआरएल भी मिलती है भाई, मैं ज़रा ऑन करके इसको दिखाता हूँ। आप देखेंगे ये लाइट आप देख लें, यहाँ पर डीआरएल काफ़ी ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं। और इंडिकेटर को मैं ऑन करके आपको दिखा दूँ, ये बजर भी इसमें लगा हुआ है। आपको एक्स्ट्रा कोई भी मॉडिफिकेशन इसमें बिल्कुल भी नहीं करवाना है। मैं इसको बंद कर देता हूँ और आप यहाँ पर देखेंगे फ्लेक्सिबल आपको मडगार्ड मिलता है, टूटने फूटने का कोई भी खतरा इसमें बिल्कुल भी नहीं रहेगा। बिल्ड क्वालिटी एकदम झक्कास है। यहाँ पर अगर आप देखेंगे टेलीस्कोपिक सस्पेंशन जो सबसे ज़्यादा डिमांड रहती है लोगों की, जिससे वो किसी भी खराब सड़क पर चलें तो उनका जो सॉकर है वो बिल्कुल अच्छी तरीके से काम कर सके। और यही नहीं, डिस्क ब्रेक भी एक सौ नब्बे एम एम की और नब्बे सौ दस का आपको ट्यूबलेस टायर भी मिल जाता है। और राइट साइड से अगर आप इसका लुक देखेंगे ना भाई, तो आप देख लें जैसा एक इलेक्ट्रिक स्कूटर होना चाहिए वैसा ही है और स्मार्ट कनेक्टिविटी के साथ आता है। यही नहीं, मैं जो प्राइस बताऊंगा ना, ये ब्लूटूथ से कनेक्ट भी हो जाता है। जरा अपना मोबाइल देना भाई, मैं दिखा देता हूँ कि ये कैसे कनेक्ट है। और इसमें बैटरी का परसेंटेज भी आप देख सकते हैं। ये देखिए, इधर आइए, दिखाइए भाई Rahul. यहाँ पर मैंने स्कूटर को ऑन कर दिया है, मैं लॉक खोल देता हूँ और आप यहाँ पर देखेंगे स्मार्ट बीएमएस जो इनका प्योर ईवी का अपना एप्लीकेशन है। आप यहाँ पर जाएंगे और लोकल मॉनिटरिंग, और यहाँ पर अभी ये अपने आप शो हो जाएगा। यहाँ पर दो स्कूटर मैं, मैंने कनेक्ट कर रखे हैं। यहाँ पर आप देखेंगे सौ परसेंट, यहाँ पर आप पहले इधर दिखाओ, ये सौ परसेंट कनेक्ट है स्कूटर और ये सौ परसेंट बैटरी चार्ज है। और ये देख लेता हूँ मैं, यही है, यही है। इसमें दो स्कूटर मैंने इस एप्लीकेशन में कनेक्ट कर रखे हैं। ये देखिए बैटरी परसेंटेज, और आप यहाँ पर देख लें सब कुछ ही आपको दिखाएगा। तो ये एक स्मार्ट स्कूटर है। और यही नहीं, यहाँ पर अगर आप चाबी देखेंगे तो इसमें चाबियाँ भी मिलती हैं। ये दो रिमोट हैं, चार चाबियां हैं। आप इसको लॉक कर देंगे और कोई भी अगर इसको तुरंत आवाज़ करने लगेगा। मैं इसको अनलॉक कर देता हूं। और यहाँ पर अगर आप इसके मीटर में फीचर्स देखेंगे भाई, पहले आप यहाँ पर देख लें, ग्लव बॉक्स इसमें दो दो दिए हुए हैं। और इसके अलावा यहाँ पर पार्किंग मोड है, इसको ऑन करने के बाद ये पार्किंग मोड में आ जाता है और जिससे कोई बच्चा इसको चला ना सके। पार्किंग मोड यहाँ से डिसेबल किया जाता है। वन टू थ्री इसमें तीन मोड हैं। यहाँ पर दिखाना भाई ज़रा, वन टू थ्री मोड यहाँ पर जैसे आप ऐसे ऐसे चेंज कर सकते हैं। बैटरी परसेंटेज यहाँ बताएगा, दो किलोमीटर ये स्कूटर चला हुआ है। High beam, low beam, indicator और हॉर्न की बटन है। प्योर ईवी का इसमें आपको फुटरेस्ट वो मतलब ग्रिप कवर मिलता है, वो भी प्रीमियम मिलता है, देखने में अच्छा लगता है। यहाँ पर कवर लगा हुआ है जिससे आपके हाथों में कोई भी कालिख न लग सके। और इसके साइड व्यू मिरर आप देख सकते हैं कि कैसे हैं, वो भी देखने में ठीक ठाक हैं। अगर आप इसकी सीट देखेंगे दोस्तों तो यहाँ पर सीट भाई ब्राउन कलर में है, जो देखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छी लग रही है। और थोड़ा सा यहाँ पर अगर आप इसके टेक फिनिश को देखेंगे, सिलाई उलाई काफ़ी ज़्यादा अच्छी की गई है। और मैं इसकी सीट खोल के आपको दिखाता हूँ। बूट बूट स्पेस इसमें थोड़ा सा कम है, लेकिन आपको आगे भी मिल रहा है, क्योंकि आपने आगे देखा कि आगे भी आपको मिल रहा है। बैटरी अगर आप देखेंगे तीन किलोवाट की, साठ वोल्ट की तीन किलोवाट की बैटरी इसमें, वो भी लिथियम आयन बैटरी है। इसको आप रिमूव कर सकते हैं, घर पे ले जाके चार्ज कर सकते हैं, मतलब सारी सुविधाएं इसमें आपको मिल जाती हैं। यहाँ पर आपको एमसीबी भी मिल रही है, यहाँ से आप बंद कर देंगे जब आपको कहीं जाना रहेगा, और यहाँ से आप इसको ऑन कर देंगे, तो ये सुविधा भी इस स्कूटर में आपको मिल रही है। रियर प्रोफाइल अगर आप देखेंगे, उससे पहले आप देखेंगे ग्रैब रेल एकदम मेटल का बना हुआ इसमें आपको मिल रहा है। और ये बैकलाइट मैं ज़रा ऑन करके आपको दिखाता हूँ। ये बैकलाइट एलईडी बैकलाइट है आपको इसमें मिल रही हैं, और इंडिकेटर यहाँ पर है। हब मोटर इसमें दी गई है, आप देख लें। और भाई ये स्कूटर एक बार चार्ज होने पर 150 किलोमीटर मैंने आपको बता दिया चल, चलता है। और ये यहाँ पर दिखाना ज़रा भाई, ई ट्रांस जो स्टिकर से है, neo plus इसमें थ्री डी में लिखा हुआ है।
कितनी देर में चार्ज होता है?
हाँ मैं बता रहा हूँ भाई। अब ये स्कूटर मात्र तीन से चार घंटे में फुल चार्ज हो जाता है, जो कि सबसे अच्छी बात है। 150 किलोमीटर की ये रेंज देता है फर्स्ट मोड में। अगर ये फर्स्ट मोड में आप चलाएंगे 35 की स्पीड मिलेगी, दूसरे में चलाएंगे तो आपको 45 से 50 की स्पीड मिलेगी, और थर्ड मोड में चलाएंगे तो 60 की स्पीड मिलेगी, वहाँ पर रेंज कम हो जाएगी। अगर आप इसको इको मोड में चलाएंगे तो बैटरी ख़त्म ही नहीं होगी, मतलब इतना चलेगी, डेढ़ सौ किलोमीटर बहुत बड़ी बात होती है। और ninety four thousand ninety nine rupees की, मतलब ये पंचानवे हज़ार रुपये में ये स्कूटर आपको एक्स शोरूम प्राइस में मिल जाएगा। और यहाँ पर आप जैसे उजाला ई Bike पर आप इसको आसानी से खरीद सकते हैं। और हाँ, ये फाइनेंस भी हो जाता है, जैसा आपका क्रेडिट स्कोर रहेगा वैसे ही आपका, जैसे आप जीरो डाउन पेमेंट देके फाइनेंस करवा सकते हैं, आप पंद्रह बीस हज़ार रुपये देके, दस हज़ार रुपये देकर भी फाइनेंस करवा सकते हैं, पाँच हज़ार, मतलब ये आपके पेपर वर्क पे रहेगा। और हाँ, सस्पेंशन दिखाना भाई ज़रा, इसका सस्पेंशन यहाँ पर आप देखेंगे, ये इसका सस्पेंशन है जो कि अच्छी तरीके से काम करता है। और इधर दिखाना भाई ज़रा, ये इसमें इसका मॉडल नंबर, इसका चेसिस नंबर, ये सारी चीज़ें बढ़िया हैं। अब यहाँ पर अगर आप को मैं बताना चाहूँ तो इसकी जो चार्जिंग है वो जैसे 10 एम्पियर के चार्जर से ये चार्ज होगा और तीन से चार घंटे में चार्ज हो जाएगा। अब ज़रा मैं इसको ऑन करके एक बार ऐंठ के देखूँ कितना भगता है यहाँ से।
तो यहाँ पर आपने देखा कि मतलब आवाज़ भी ज़्यादा नहीं करता है और इसमें जैसे जो नॉर्मल स्कूटर होते हैं उनमें झटके भी लगते हैं, लेकिन भाई इसमें कोई भी झटके वटके बिल्कुल महसूस नहीं होते हैं। पीछे का टायर दिखाना ज़रा, पीछे का टायर दिखाओ। तीन दस का इसमें आपको ट्यूबलेस टायर मिल जाता है। और हाँ, मैं आपको बताना चाहूँगा कि जैसे सत्तर हज़ार किलोमीटर और पाँच साल की इसकी वारंटी मिल जाती है। यहाँ पर सर्विस भी हो जाता है और आपको इसमें सर्विस करवाने की किसी प्रकार की कोई भी आवश्यकता इस स्कूटर में बिल्कुल भी नहीं है। तो वारंटी से लेकर और रिपेयरिंग से लेकर सारी चीज़ें इसमें आपको मिल जाती हैं और Range भी मिल जाती है। और जो प्राइस रेंज में, जिस प्राइस रेंज में ये जो मिल रहा है, इसमें जैसे T V S I Cube, Ola, Bajaj Chetak, ये किसी भी स्कूटर में आपको ये रेंज नहीं मिलेगी। और सब में जैसे ओला को छोड़ दिया जाए, T V S I Cube में आपको हब मोटर मिलती है और वो एक लाख चालीस हज़ार का मिलता है और सौ किलोमीटर चलता है भाई। इसमें भी आपको साठ की स्पीड मिल जाती है। तो इसको डिज़ाइन इसलिए किया गया है जिससे ये लोगों के काम आ सके। जो डे बाय डे यूज में आप पेट्रोल खर्च करते हैं वहाँ पर आप अपने पेट्रोल के पैसे बचा सकते हैं। ये इसमें सबसे अच्छी बात मुझे Etrance Neo Plus में लगी है। आपको ये स्कूटर दोस्तों कैसा लगा, अपनी राय कमेंट सेक्शन में ज़रूर दें। और इसके भाई और भी कलर आते हैं, ये दिखाना ज़रा, वाइट कलर है इसमें, वाइट, रेड, ब्लू, कई कलर आ जाते हैं जिससे देखने में ये स्कूटर अच्छा लगता है। अब आपका जिस कलर की इच्छा करती है उस कलर में आप इस स्कूटर को खरीद सकते हैं। मेरे हिसाब से ये स्कूटर वैल्यू फॉर मनी लगता है, क्योंकि अगर आपको चौरानवे हज़ार एक शोरूम, पंचानवे हज़ार एक शोरूम प्राइस में आप इसको खरीद रहे हैं तो वहाँ पर आपको जो रेंज मिल रही है वो किसी में नहीं मिलेगी। और ज़्यादा जानकारी के लिए आप उजाला ई Bike या फिर प्योर ईवी के वेबसाइट पर जाकर खरीद सकते हैं। और अगर आपको कहीं और ख़रीदना है तो आप इनके उस पर वेबसाइट पर जाकर बुक करके और फिर आप इनसे संपर्क करके खरीद सकते हैं। ये मैंने आपको पूरी डिटेल इस स्कूटर के बारे में दे दी है। आपको ये स्कूटर कैसा लगा अपनी राय ज़रूर दें। और क्या इस प्राइस रेंज में आपको कोई और इलेक्ट्रिक स्कूटर मिल रहा है इतनी रेंज देने वाला, तो वो भी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। वीडियो हमारी पसंद आई हो तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और आप अपने इस चैनल को bike point by Mintu and Rahul को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाएं, जिससे हमारी हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो हमारी इस वीडियो को देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे। धन्यवाद।